हेलो एब्रीवन तो कैसे हो आप सब लोग एक बार दोगर सवागत है मेरे चैनल में टेक्निकल टैगर्म दोस्तो आज मैं आपके लिए एक और नहीं वीडियो लेके आगे हूँ आजमत करने वाले एक नियो एप्लिकेशन के बारे में जो आपके बहुत ज़दा काम आने वाल कर दोश्तो आप अपने इंट्रेगराम के य क्डीट चैट को कैसेipple कर सकते हो तो आज मैं आपको यही बताने वाला हान वीडियो के अंदर वीडियो को द्याँन से देखनाया वीडियो पसंद ना थे वीडियो Δोस्तो वीडियो को श्रू करते हैं मना टाइम मेश्ट किए करना वनना आपको वीडियो समझ में नहीं आगी तो सबसे पहले आपको अपने फॉन के अंदर अपना जो इंशाग्राम ओपन कर लेना है तो मैं यहां से इंशाग्राम को ओपन कर लेता हूं इंशाग्राम ओपन करने के बाद आपको मैं यहां पर दिखायता हूं चैट्स प के बाद मैं पर इनको unsend कर देता हूं यह मनिया से unsend कर दिये इस तरीके से अब दोस्तों मेरे को अपने chats जो है सारे recover करने हैं तो मैं कैसे करूंगा आपको क्या करना उसके लिए आपको जाना है back जाने के बाद आपको अपने प्रोफाइल पर जाने के बाद यहां पर इसका कुछ ऐसा एंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा तो अब आपको क्या करना है यहां पर आपको एक ओप्शन देखने को मिल जाता है थी डोट का तो आपको थी डोट पर टैप करना है थी डोट पर टैप करन आपको यहाँ पर जाना है अपने यूर अक्टिविटी पर यूर अक्टिविटी पर जानने कि अबाद यहाँ पर इसका कुछ ऐसा अंतरफिस आपको देखने को मिल जागा, यहाँ पर लिखारा है, वन प्लेश टू मैनेजर यूर अक्टिविटी, और यहां पर लिखाना है time spent photo and videos interactions account history recent search link UV visit achieved recent download your information आपको क्या करने है आपको अपने chats जो है recover करने है दोस्तो मैं आपको बता दूँ आप chats क्या आप अपनी सारी post भी recover कर सकते जो आपने post डाल रखी है और आपने जो chats करें हो सारे recover हो जाएंगे तो आपको यहां पर जाना है download your information पर download your information में जानने की यहां पर जाना है request download दोस्तों यहां पर लिखा रहा है get a copy of what you will share or Instagram तो मैं आपको बताता हूं will email you a link to a file with your photos comments profile information and more it may take up to 14 days to collect this data and send it to you तो मैं आपको बताता हूं जैसे कि आपके Instagram से आपकी email link होगी तो आप वो इसके नदर डाल सकते हो otherwise कोई link नहीं तो आप बार से भी email इसके नदर डाल सकते तो मैंने आप यह डाल दिये automatically यहां पर यहां पर यहां आरकी है यह passport डालने के बाद आपको यहां पर जाने next पर next करने के बाद यहां पर लिखा रहा है download requested अब यहां पर लिखागा we started creating a file of things you will share on Instagram and will email a link to why जो मेरी email है it me take up to 14 days to collect this data and send it to you remember to check your from inbox if you do not see it अब बोस्तों यहां पर लिखा रहा है आप जैसे कि जो आपका download data है जो सारा Instagram का आप उसको 40 days में collect कर सकते हूँ काफी लोगा जो है 48 hours में आ जाता है लेकिन दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ क्या वह भी यहां पर जल दिया जैसे तो मैं यहां से अपनी email login के लेता हूँ email login करने का दूस्ति है तो मैं पास जो है यहां पर link आ गया है Instagram से यहां पर मैं open करता हूँ open करने करता हूँ आप लिखा रहे यूर Instagram information तो यहां पर लिखा रहे है here is the file you request with the information about your account Mr.King9876 this link will only four days after we send it because it may content personal information we swear to keep the link private and only download the file to your owner computer तो दूस्तों इसका मतलब भी है कि जो यह link आपको भेजा गया यह चार दिन तक active रहता है चार दिन के बाद यह automatically यहां से हट जाएगा तो यहां पर लिखा रहे है download information तो मैं download information में click करता हूँ download information में click करने के बाद यहां पर मैं अपनी आईडी को login कर लेता हूँ Chrome browser browser के अंदर यह आपको करनी पड़ेगी login यहां पर जो है मैं अपना password डाल देता हूँ और मैंने यहां पर अपना password डालने गाद मैं आप इसको login करता हूँ login करने के बाद यहां पर एक notice आएगा तो मैं आपको दिखायता हूँ इस तरीकी का वह आपके सामने सो हो जाएगा तो हम थोड़ा wait कर लेते हैं और दोस्ते हैं यहां पर लिखा रहा है, note now करता हूँ मैं यह हैं से अब दोस्ते हैं यहां पर लिखा रहा है login to get your file यहां पर लीजर लोग अगीन तो मैं पर login इसको दोबारा कर लेता हूँ यहां पे मैं दौ़ारा पाशवर्ड डाल देता हूं और मैं पर इसको लोगिन करता हूं और मैं याप इसको करता हूं, note now note now करने का दोस्ते हार लिंखा एक, download your information हां दोस्ते हां लिखा रहर, your Instagram information here is the file you request with the information about your account mr king9776 तो यहांपניियाँ लिखा रहा है the do करने कहाँ है यहांपे जो है download file हो चुकी है if you get me क्यों पेलिवादोस्तों मेरे मेरे जो रॉपकर पूरे हैं यहाँपल हो चुका है तो मैं आसे सो इसको open कर लेता हूं इस पर tap करता हूं इस पर tap करने की अध्या पर लिखा रहा है आप किसके अंदर इसको open करना चाते हैं तो यहां पर मैं दिखाता हूं इसको WPS confirmation में इस पर open करता हूं और दोस्ते दोगो मेरी files, media, message, apps and websites, autofill information, after restore, digital wallet, shopping, events, यहां पर जो है मेरी सारी information आ गई है, हाँ दोस्ते दो, personal message जो भी है मेरे सारी यहां पर आ चुके है, files वगरा, media वगरा, जो मैंने post की है, जिन से मैंने message की है, जो delete की है, वो सारी यहां पर जो है, आ चुके है, तो इस तरीकी से आप अपने delete message को recover कर सकते हो, अप आपको इस तरीके से अपने delete message recover कर सकते हो, तो दोस्तो यह information आपको कैसे लगी, आप मेरे को comment box में जरूर होता ना, और अगर आप मेरे चैनल नहीं हो, तो में चैनल को subscribe कर लेना, वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को like, share और comments जरूर ना, तो दोस्तो आज की वीडियो बस इतने अगली वीडियो मिलते हैं, मैं इसी तरह आपके लिए नहीं वीडियो लाता रहूँगा,